नमस्कार, मैं अशोक व्यास। कार्यक्रम Insight Tonight Ashok Vyas में इन दिनों हम एक श्रृंखला लेकर भारत की तरफ बढ़ रहे हैं जिसका संबंध भारत के अमृत महोत्सव से है। और जब भारत जैसा राष्ट्र, जिसे हम भारत माता कहते हैं, अमृत महोत्सव मना रहा है, तो उसका आम आदमी के साथ जुड़ाव हो रहा है या नहीं हो रहा है, होना चाहिए तो किस तरह होना चाहिए और क्या प्रेरणाएं हैं, क्या लक्ष्य है जिस उद्देश्य को लेकर आजादी के 75 वर्षों के बाद में इस अमृत महोत्सव को मनाया जाते हुए बहुत सारे कार्यक्रम आयोजित हो रहे हैं। पर सबसे बड़ा उत्सव होता है मन में, और मन की बात आम आदमी की कहाँ ले जा रही है इस उत्सव को, उसके बारे में कुछ जानकारी प्राप्त करने के लिए हमने आमंत्रित किया है कल्चरल और communication expert doctor Govind Pareek को। गोविंद जी नमस्ते, स्वागत है आपका, जय हिंद।
नमस्कार, नमस्कार अशोक जी, नमस्कार।
प्रश्न यहाँ से शुरू होता है, आपने स्वयं जब ये सुना कि एक श्रृंखला और बड़े ऐतिहासिक स्थल जो हैं वहां पर भी आजादी का अमृत महोत्सव मनाया जाएगा, ये क्या भाव है इसके पीछे, क्या लगा आपको?
अशोक जी, सबसे पहले तो मैं आपको धन्यवाद ज्ञापित करना चाहूंगा कि आपने एक महत्वपूर्ण मुद्दे पर आज चर्चा प्रारंभ की है। आजादी का अमृत महोत्सव प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का एक उत्कृष्ट विचार है। 12 जून 2021 को आजादी के अमृत महोत्सव की शुरुआत हुई। हम सब जानते हैं कि 15 अगस्त 1947 को भारत आजाद हुआ था और ये आजादी के 75वां वर्ष का आयोजन है। तो आजादी के 75 वर्ष की अनुभूति देश के प्रत्येक नागरिक को हो, इस उद्देश्य के साथ में 75 सप्ताह का ये कार्यक्रम आयोजित किया जा रहा है। 75 सप्ताह शुरू हुए 12 जून 2021 से। 12 जून की तिथि का चुनाव इस आधार पर किया गया कि 12 जून के दिन ही गांधी जी ने 1930 में दांडी यात्रा शुरू की थी, नमक का आंदोलन जो उन्होंने शुरू किया था, और 15 अगस्त 1947 की आजादी मिली थी। उसी आधार पर इसके 75 सप्ताह 12 जून से प्रारंभ होते हैं और 75 सप्ताह संपन्न होते हैं 15 अगस्त 2023 तक। तो 12 जून 2021 से लेकर 15 अगस्त 2023 तक के जो 75 सप्ताह है, इन 75 सप्ताह के दौरान देश में विभिन्न सांस्कृतिक, सामाजिक, आर्थिक, हर दृष्टिकोण के साथ में किसी न किसी तरह के आयोजन नियमित रूप से किए जा रहे हैं। और इन आयोजना का मुख्य उद्देश्य यही है कि आम व्यक्ति इनके साथ में जुड़े और आजादी की अनुभूति करे। अशोक जी, एक महत्वपूर्ण बात मैं साथ में जोड़ करके फिर माइक आपके हवाले करना चाहूंगा। और महत्वपूर्ण बात यह है कि आजादी कोई छोटी मोटी चीज नहीं है हिंदुस्तान के लिए। आपको याद होगा कि भारत में सन 715 में मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध के ऊपर अटैक किया था, दाहिर सेन के ऊपर पहला आक्रमण था, तो एक तरह से बाहरी आक्रमण था।
उसके बाद मोहम्मद गजनवी आए, गजनवी के बाद में मोहम्मद गौरी 1191 और 1192 के तराइन के युद्ध के बाद, सही मायने में 1192 के तराइन के युद्ध के बाद एक तरह से भारत गुलामी की जंजीरों में जकड़ा जाना शुरू हो गया। पहले गुलाम वंश, फिर बहुत सारे वंश और अंत में मुगल चलते गए। और मुगल जब कमजोर होने लगे तो उसके बाद तत्काल बाद में फिर यूरोपियंस ने आना शुरू किया। और यूरोपियंस के अंदर भी हम माइलस्टोन अगर हम देखते हैं तो प्लासी का युद्ध जो सन 1757 में हुआ था, उस प्लासी के युद्ध में लॉर्ड क्लाइव ने जब पराजित कर दिया था नवाब सिराजुद्दौला जो बंगाल के थे, उसके बाद एक तरह से ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन एक तरह से हम पर शुरू हो गया। तो सन 1857, तो ये 100 वर्ष ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन एक तरह से रहा, किसी न किसी स्वरूप में पूरे भारत भर में ये लगातार फैलता गया 1757 से लेकर के लगातार। और फिर 1857 की जो प्रथम क्रांति थी, उस क्रांति जब असफल हुई, उसके तत्काल बाद ब्रिटिश महारानी ने ब्रिटिश पार्लियामेंट में कानून पारित करवा के भारत की सत्ता अपने हाथ में ले ली और 1857 से लेकर 1947 के 90 वर्षों तक भारत सही मायने में ब्रिटिश महारानी का गुलाम रहा। तो गुलामी है कि सुबह एक लंबी हमने गुलामी की स्थिति को देखा है और आजादी की सुबह का एहसास करने के लिए करोड़ों करोड़ भारतीयों ने सदियों तक इसकी इंतजारी की है और सदियों की इंतजारी के बाद आजादी की सुबह हमें 15 अगस्त 1947 के बाद प्राप्त हुई।
इतना आपने संक्षेप में ये पूरी जो यात्रा हमारे राष्ट्र की, भारत की रही है स्वाधीनता की तरफ बढ़ने से पहले की, उसका जो एक परिचय दिया है, उस तरफ आम आदमी जो दाल रोटी की चिंता में या इस तरह की प्रतिस्पर्धा में कि मेरा बेटा कहाँ पढ़ रहा है और मेरा क्या पद है, मेरी क्या तनख्वाह है, इससे परे जाके जब हम भारत के इतिहास की तरफ दृष्टि डालते हैं तो कुछ ऐसा जो हमारे आसपास विशिष्ट है उसकी तरफ ध्यान जाता है, वरना उस तरफ सामान्यतः ध्यान जाता नहीं। तो लगता है कि उस दृष्टि से कि एक व्यापक दृष्टिकोण आम आदमी का बने, वो उसके व्यक्तित्व के विकास के साथ साथ उसके संतोष का भी एक हेतु बन सकता है। तो मैं पुनः जैसा बात कर रहा था, ये जो अमृत महोत्सव मना रहे हैं, आम आदमी का इससे जुड़ाव हो भी रहा होगा, नहीं भी हो रहा होगा। मोटा मोटी जितना उत्साह मुझे लगता है संचरित करने की मंशा जब ये आज़ादी के अमृत महोत्सव की घोषणा हुई तो जैसी रही होगी, और कुछ प्रारंभिक कार्यक्रमों में विविध सांस्कृतिक प्रस्तुतियां भी रही वगैरह, मोटा मोटी आपको क्या लगता है? क्योंकि अब मैं एकदम दोनों स्तरों पर भारत को देख रहा हूँ, जो अभी है जिस तरह के कुछ कुछ आंदोलन चलते रहे और अभी पूरा विश्व ही एक प्रकार के आर्थिक मंदी की तरफ बढ़ने लग गया है, तो ऐसे में जो एक गरिमा, एक भव्यता और एक जो भारत की माटी का जो आध्यात्मिक भाव है उसमें स्पंदित होने के लिए आम आदमी कहीं अपने अंदर कुछ अवकाश पा सकता है, पा रहा है, क्या आपको लगता है?
बहुत महत्वपूर्ण सवाल आपने पूछा है अशोक जी। अगर हम सही मायने में देखें तो भारत सोने की चिड़िया कहलाता था। अतीत में भारत सोने की चिड़िया कहलाता था और आज सही मायने में आज की भारतीय पीढ़ी को अपनी विरासत पर गर्व करने के लिए बहुत सारी अथाह संपदा हमारे सामने मौजूद है। हमारी एक भव्य सांस्कृतिक परंपराएं हैं, हमारे संस्कार हैं, हमारी आध्यात्मिक परंपराएं हैं, हमारा एक सुदृढ़ सामाजिक व्यवस्था है, हमारी सुदृढ़ अर्थव्यवस्था भी रही, हमारी ग्रामीण और कुटीर उद्योगों पर आधारित अर्थव्यवस्था भी रही। ऐसे बहुत सारी बातें थी जिसने भारत को सोने की चिड़िया बनाया। भारत की सोने की चिड़िया केवल यहाँ के मसालों ने, यहाँ के रेशम ने, या यहाँ के अगर हम ये कहें कि और जो दूसरे प्रोडक्ट्स थे जैसे प्रीसियस स्टोन्स वगैरह थे, केवल उसके कारण भारत सोने की चिड़िया नहीं कहलाता था। सोने की चिड़िया से आशय था कि हमारे यहाँ समृद्ध विरासत, सांस्कृतिक विरासत, समृद्ध संस्कृति, समृद्ध हमारी हर दृष्टिकोण के साथ भारत एक समृद्ध था विश्व का। और विश्व के अलग अलग कोने से लोग भारत की यात्रा करने के लिए लालायित रहते थे, भारत आने को लालायित रहते थे। और इसी के कारण भारत की खोज शुरू हुई। एक तरह से यूरोपियन की दृष्टि से अगर हम कहें तो भारत की खोज शुरू हुई और 1492 में कोलंबस भारत को खोजते हुए america खोज गया और उसके बाद 1498 में पुर्तगाल का वास्को डी गामा भारत की कालीकट में आया और यूरोपियन दृष्टि से वो भारत की खोज थी। कहने का आशय है कि ये भारत की खोज और भारत की अथाह संस्कृति, हमारी समृद्ध सांस्कृतिक विरासत, उसका एहसास हमें आज भी है। ये हमारे लिए गर्व करने की अनुभूति है। और अच्छी और महत्वपूर्ण बात यह है कि सदियों की गुलामी के बावजूद आज भी किसी न किसी स्वरूप में भारत की संस्कृति और भारत के संस्कार विद्यमान है। आज विश्व की संस्कृति अपने अलग अलग मोड़ लेती जा रही है। पाश्चात्य संस्कृति से लोग किसी न किसी तरह से दृष्टि से अब उबने भी लगे हैं। और ये बात सही है, ये फैक्ट तथ्य ये भी है कि भारत के कुछ लोग, भारत के कुछ महत्वपूर्ण एक तरह से वर्ग तो पाश्चात्य संस्कृति की तरफ निरंतर झुकता जा रहा है, लेकिन फिर भी उस संस्कृति की आत्मा और संस्कारों की आत्मा कहीं न कहीं अभी भी भारतीय है।
बिल्कुल।
और इसी भारतीयता को पुनर्जीवित करने के उद्देश्य से ये एक तरह से 75 सप्ताह का हमारा आजादी का अमृत महोत्सव चल रहा है। और आजादी के अमृत महोत्सव में मैं उल्लेख करना चाहूंगा कि इस तरह की विभिन्न गतिविधियां भी आयोजित की जा रही है। हमारी कला से संबंधित है, हमारे साहित्य से संबंधित है, हमारी संस्कृति से संबंधित है, हमारी परंपराओं से संबंधित है। तो इस तरह की चीजों को हमारी वर्तमान पीढ़ी भी जाने और जान करके उस पर गर्व की अनुभूति करे और उसका अनुसरण करे, इस बात पर विशेष बल दिया।
कोई नहीं, आप देखते हैं बहुत सारे उत्सव आयोजित होते हैं, जैसे मुझे स्मरण आता है नेहरू युवा केंद्र के द्वारा भी और अन्य जो सरकारी इस प्रकार के सांस्कृतिक संगठन होंगे जो अलग अलग राज्यों के लोक कलाकारों को एक मंच पर लाते हैं, वहाँ आपको देखने को मिलता है सीधे सीधे कि कितनी विविधता है भारत की नृत्य कला जो है, परिधान कितना अलग अलग है। अच्छा, ये बात है जब हम ऐसे दो लाइन में कोई बोल देते हैं तो उसका पता नहीं लगता है कि इसकी कितनी गहराई, इसकी कितनी आभा, इसकी कितनी गरिमा है और कितना सौंदर्य है। पर आपने बहुत इस तरह के कार्यक्रम देखे हैं, इसलिए मैं पहले इसको पुनः रेखांकित करते हुए कि जब आप एक मंच पर इन लोक कलाकारों को अलग अलग परिधान में, अलग अलग प्रकार के जो संगीत की स्वर लहरियों में नृत्य करते हुए देखते हैं, तो आपके अंदर का जो एक सीमित भाव है वो धीरे धीरे छूटता है। आपको लगता है कि आहा, जीवन इतना सा ही नहीं है जो मेरे हिस्से अभी चल रहा है। समझो मैं साइकिल पर एक नौकरी के लिए जाता हूँ, अमुक मनुष्य है उसके साथ मेरा व्यवहार होता है, या मेरी बीवी या मेरा पति इस तरह की व्यवहार से मुझे ऐसा भाव देते हैं जैसे मैं बहुत सीमित हो गया। तो मैं थोड़ा विस्तार में इस बात को आपके प्रति खोल रहा गोविंद जी की जो नृत्य है, जो संगीत है भारत का, अलग अलग राज्यों का, वो आपका जो रोजमर्रा का एक ढर्रे वाला जीवन है उससे बाहर लाने का उत्स भी देता है। अब मेरा प्रश्न ये है कि ये काम जब सरकारी तौर पर होता है तो कई लोग उससे जुड़ने में अपने आप में समझते हैं कि नहीं तो सरकार का काम है, मेरा नहीं। तो ये जो प्रवृत्तियां हैं जिसमें कि सांस्कृतिक रूप से जो भारत की विविधता का दर्शन करने का, उसका आनंद लेने का अवसर बच्चों को पहले से ही मिला लगे, वो सिर्फ अपने कंपटीशन के अलावा इस तरफ देखें कि वो इतने संपन्न और समृद्ध राष्ट्र में बड़े हो रहे हैं जो कितना कुछ देता है, जो हम सिर्फ पर्यटकों के लिए ही सुरक्षित न रखें, हमारे जीवन में भी उससे कुछ समृद्धि आए। मुझे लगता है उस दिशा में आम आदमी को ले जाने के लिए भी अमृत महोत्सव एक बड़ी भूमिका निभा रहा है या निभा सकता है। इसके बारे में आप बताएं।
आप सही कह रहे हैं, आजादी के अमृत महोत्सव इस तरह की भूमिका निश्चित रूप से निभा सकता है और कुछ हद तक निभा भी रहा है। ये बात बिल्कुल सही है कि जब हम किसी मंच के ऊपर लोक वाद्यों पर रखते नृत्य कलाकारों को देखते हैं, मन स्पंदित होता है, मन प्रसन्न होता है। और भारतीय संस्कृति तो विश्व की श्रेष्ठ संस्कृति इसीलिए मानी जाती है तो सबसे ज्यादा प्राचीन है, सबसे वैभवशाली है, सबसे विविध है, और विभिन्नता में एकता वो साथ में हमारे हिंद की विशेषता है, ये हमारी संस्कृति की विशेषता है। और केवल यही इसी बात पर नहीं रखते कि भारत के पश्चिम, दक्षिण, उत्तर और पूरब, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण की बात ही नहीं करते, बल्कि हमारी संस्कृति तो वसुधैव कुटुंबकम की एक तरह से संस्कृति है। तो विभिन्न संस्कृतियों को भी, अपने जो विदेशी संस्कृतियों को भी किसी न किसी स्वरूप में वो ग्राह्य करने की क्षमता रखती है। और स्थानीय संस्कृतियों का मेल वास्तव में बड़ा जोरदार होता है, बड़ा आनंददायक होता है और वो उस आनंद की अनुभूति निश्चित रूप से प्रत्येक व्यक्ति को हो भी रही है। और खासतौर पर ये बात उतनी ही सही है कि हम विभिन्न समस्याओं से ग्रस्त व्यक्ति भी, क्योंकि प्रत्येक व्यक्ति के जीवन में अपने जीवन का अपना संघर्ष है, वो संघर्ष अपने व्यक्ति के व्यक्तिगत जीवन में संघर्ष है, उसके पारिवारिक जीवन का भी संघर्ष है, उसके व्यावसायिक जीवन का संघर्ष है, उसके आर्थिक जीवन का, सामाजिक जीवन का, हर जगह कहीं न कहीं संघर्ष उसको करना ही करना पड़ रहा है। लेकिन इन संघर्षों के साथ साथ ये भारतीय संस्कृति के विविध स्वरूप जब उसके समक्ष आते हैं तो शायद उस संघर्षों से लड़ने की क्षमता, उस संघर्षों से उभर करके अपने आप को सुदृढ़ करने की अवस्था और ज्यादा मजबूत हो जाती है और वो निश्चित रूप से इस तरह के आयोजन और मजबूत करते हैं। ये हमारी आप देखते हैं कि हमारी आध्यात्मिक परंपराओं में कहीं भागवत कथा हो रही है, कहीं रामायण का पाठ हो रहा है, कहीं अलग अलग तरह से वेद मंत्रों का उच्चारण हो रहा है, कहीं यज्ञ हो रहा है, कहीं विशाल हवन हो रहा है। ये इस तरह के आयोजन जब बहुत सारे लोग कई तरह की परेशानियों से घिरे रहते हैं, लेकिन उस समय जब बैठ करके वो उस मधुर संगीत को सुन रहे होते हैं, उस आध्यात्मिक संगीत का रस ले रहे होते हैं, तो निश्चित रूप से अपनी समस्याओं को, अपनी चिंताओं को, अपने संघर्षों को समय भूलते हैं और भूल करके तरोताजा महसूस करते हैं और फिर तरोताजगी के साथ उन संघर्षों से पार पाने की क्षमता अर्जित करते हैं।
जी और गोविंद जी, मुझे आपसे बात करते करते याद आया कि मैं ऐसे कुछ मेरे सहपाठियों को जानता रहा जो बहुत सारी भाषाएं बोल पाते थे। तो थोड़ी देर गुजराती बोल रहा है, फिर पंजाबी बोल रहा है, फिर कोई दक्षिण भारत के कहीं से उन्होंने तमिल थोड़ी सीख ली है वो बोल रहे हैं, भोजपुरी बोल रहे हैं। तो जब आप अलग अलग भाषाओं में बोलते हो उसका एक अलग ही रस और उल्लास सब बन जाता है। प्रश्न यहाँ पर आता है कि क्या हम इस अमृत महोत्सव में हमारे जो क्षेत्रीय भाषाएं हैं उनकी तरफ ध्यान दिलाने के लिए भी कुछ करें, और विशेष करके आने वाली पीढ़ी जो अब अगर राष्ट्रीय भाषा हिंदी है उसको अपना सम्मान होना चाहिए, लेकिन क्षेत्रीय भाषाओं के साथ का जो रस है उसमें भी निमज्जित होने का अवसर आने वाली पीढ़ी को मिले, उनको ऐसी प्रेरणा हो, और हम जिस भी राज्य के हों वहां की सीखने के अलावा अन्य किसी एक राज्य की कोई भी भाषा, और विशेष करके मैं अभी न्यूयॉर्क में बैठा आपसे बात कर रहा हूँ तो एक तरफ ये बड़ी प्रसन्नता की बात है कि जो पंजाबी परिवार में पंजाबी जानते ही जानते हैं, अधिकतर बच्चे गुजराती जानते ही जानते हैं। इस दृष्टि से अब चूंकि आप राजस्थान में बैठे हैं तो राजस्थानी भाषा को लेकर भी एक लंबा संघर्ष चलता रहा है। तो आम आदमी के लिए आज़ादी के अमृत महोत्सव में भाषा के प्रति जो उसका लगाव है और जो विविधता है भारत की भाषा की संपन्नता की दृष्टि से, उसका क्या उपयोग कहा जाए उन्नत स्तर के चिंतन <laughs> को अपनाने के लिए हो सकता है या हो रहा है, इसके बारे में आपका चिंतन।
अशोक जी, मैं आपसे सहमत हूँ कि स्थानीय भाषा और स्थानीय बोलियां वो व्यक्ति के, अगर आप कहें सही मायने में कहें तो उसकी आत्मा के सबसे नजदीक होती है। कोई भी किसी भी क्षेत्र की बोली हो, अगर हम किसी भी पंजाब के या गुजरात के, और पंजाबी और गुजराती में भी फिर अलग अलग तरह की आ सकती है। पंजाब में भी उसके अलग अलग अंचलों में स्थानीय बोली का एक अलग तरह का लहजा हो सकता है। राजस्थान की बात कर रहे हैं तो ढूंढाड़ी, मारवाड़ी, मेवाड़ी, ब्रज, सब बागड़, सबका अपना अलग अलग लहजा होता है, अपनी अलग आत्मीयता, अलग प्रेम, अलग मिठास होता है। आप मैं सहमत हूँ आपसे कि स्थानीय भाषाओं को, स्थानीय बोलियों को, स्थानीय लहजे को वो उसको भी उतना ही महत्व मिलना चाहिए। हालांकि इस समय जो कुछ मैं देखा जा रहा है वो सब राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य में एक साथ चीजें घटित हो रही हैं, लेकिन ऐसा किया जाना ज्यादा बेहतर होगा कि प्रत्येक व्यक्ति को स्वयं खुद को भी इस बात के लिए प्रेरित होना चाहिए कि अगर मैं राजस्थानी और हिंदी बोल सकता हूँ तो मुझे अपने पड़ोसी राज्यों, चाहे वो पंजाबी हो चाहे वो गुजराती हो, उसके प्रति भी मेरी धारणा होनी चाहिए। मैं उसको भी सीखने की प्रवृत्ति अगर होगी तो पड़ोसी नहीं बल्कि अगर मैं चाहूँ तो मैं दक्षिण भारतीय भाषा या बांग्ला भाषा या असमी भाषा को भी अगर सीखता हूँ तो भी वो मेरे लिए एक उपलब्धि होगी।
जी।
और ऐसे कुछ लोग रहे हैं।
देखिए, जी, मैं माफ़ी चाहता हूँ, मेरे मन में एकदम ये बात आ गई क्योंकि मैं जिस तरह के समाचार पढ़ रहा होता हूँ और जिस तरह के कुछ वक्तव्य सुनने को मिल जाते हैं, तो हमने क्या है कि एक प्रकार की परिधि अपने आसपास बना ली कि मेरा यही है और वो जो है वो मेरा नहीं है। इस नाते मैं उसके अंदर की जो खूबी है, उसके अंदर का जो रस है, उससे अपने आप को वंचित करके ही रखता हूँ, बाध्य करता हूँ। अब मैं एक उदाहरण की तरह कहूँ कि आपने अपने घर में गुलाब के पौधे लगा रखे हैं, पड़ोसी ने भी लगा रखे हैं, उसके यहाँ की वैरायटी थोड़ी सी अलग है, लेकिन है तो वो गुलाब, और वो भी उर्वरा जो धरती माता की है उसको लेकर पल्लवित हुआ है, आकाश को छू रहा है। तो आप अपने गार्डन के फूल देखकर प्रसन्न हो और उसके देख के गुस्सा कर रहे हो कि ऐसा क्यों है, तो आप अपना ही नुकसान कर रहे हैं। उसी प्रकार से मैं कह रहा हूँ कि जो अलग ढंग से बोलना है उसका भी एक अलग आनंद है, उसको सराहने वाला जो भाव है वो हमारे अंदर जागृत रहे। उस दृष्टि से मैं देखता हूँ कि ऐसे कम नेता मुझे लगता है जो समग्र चिंतन वाली बातें लेकर आते हैं। तो एक तो मैंने जो कहा इसके बारे में आपकी टिप्पणी के साथ आपको क्या लगता है कि ये विमर्श जब आप टीनेजर रहे होंगे तब भी रहा होगा कि हमारे पास अच्छे रोल मॉडल्स नहीं है, इनके बारे में आपका क्या?
आप सही कह रहे हो। और भाषा की दृष्टि से रोल मॉडल को अगर हम देखते हैं, नहीं है, बहुत कम लोग हैं जो बहुभाषी है। लेकिन मुझे याद आता है नरसिम्हा राव जी, जो देश के प्रधानमंत्री थे, तो न केवल प्रत्येक भारतीय भाषा की जानकारी रखते थे, सुना यह कि 15-16 भाषाओं की जानकार थे, जिनको सिद्धहस्त तरीके से बोल पाते थे, बोल सकते थे। लेकिन मैं सहमत हूँ आपसे कि ऐसे बहुत सारे ऐसे लोग और ऐसे रोल मॉडल्स बहुत कम हैं और ज्यादातर लोग अपनी स्वयं की भाषा पर ही सीमित हो जाते हैं। ये बात रहनी चाहिए कि हम स्थानीय बोली, स्थानीय जो मातृभाषा है अपनी, उसके साथ रखें, राष्ट्रीय भाषा हिंदी के साथ में अपनत्व रखें, लेकिन इसके साथ साथ जो राष्ट्रीय भाषा हिंदी की बहनें, जो अन्य भाषाएं हैं, जो भारतीय भाषाएं हैं, उनके प्रति भी हमारा दुराग्रह नहीं होना चाहिए, बल्कि उनको भी हमारा प्रयास होना चाहिए कि हम उनको भी सीखें, उनके प्रति भी आत्मीयता रखें। न केवल इन भाषाओं को, बल्कि अब जो भारतीय पाठ्यक्रम है स्कूलों के और कॉलेजेस में, तो हम देखते हैं, मैंने जैसे जब मैं पढ़ रहा था तो मुझे शौक हुआ कि एक विदेशी भाषा सीखूं और मैंने जर्मन भाषा में डिप्लोमा किया। मुझे अच्छा लगा कि थोड़ी सी एक भाषा की जानकारी हुई। ऐसे ही जो हमारे बच्चे जब पढ़ रहे होते तो उनका 9th 10th 11th standards में जब होते हैं तो उनको 3 भाषाएं सीखनी होती है। तो फर्स्ट और सेकंड 2 भाषाएं, तो एक तो उनकी स्थानीय भाषा जो, और एक नेशनल लैंग्वेज हिंदी और इंग्लिश दोनों में से एक चीज होती है, हिंदी और अंग्रेजी 2 हो गए, और उसके बाद तीसरी भाषा के रूप में कुछ लोग संस्कृत को सीखते हैं भाषा को, कोई उर्दू को सीखते हैं, कोई और दूसरी भाषा का चुनाव करते हैं। और कुछ विद्यालय वैसे भी है कि जो उनको ऑप्शन देने लगे कि विदेशी भाषा सीख लें तीसरी भाषा के रूप में। लेकिन मैं सहमत हूँ, शायद उससे 3 भाषाएं ही नहीं बल्कि हमें 4 और 5 भाषाएं सीखने की तरफ बढ़ने की प्रवृत्ति होनी चाहिए, ताकि शायद हमारा और जितनी भाषाएं हम सुनेंगे सीखेंगे तो शायद हमारा मस्तिष्क और खुला होगा और ज्यादा हम आनंद लेने की अनुभूति कर पाएंगे और ज्यादा व्यापक सोच हमारा दायरा हमारा और ज्यादा विकसित होगा।
गोविंद जी, एक महत्वपूर्ण जो चरित्र के विकास में या व्यक्तित्व के विकास में भूमिका रहती है वो शिक्षा की होती है। और बच्चा ऐसा कहते हैं माँ तो पहली गुरु है, वो तो है ही है, पर जो एक निश्चित पाठ्यक्रम है उससे भारत का क्या स्वरूप बच्चे के मन में पहुंच रहा है उसका भी अपना महत्व है, जो कि धीरे धीरे हम देखते हैं अभी उस तरह के विवादास्पद जो संदर्भ है उनमें हम गहराई से न भी जाएं तो आपको स्मरण होगा कि जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय में जिस प्रकार के नारे हुए उससे जो एक आम भारतीयता के जिस भाव के साथ जुड़ा है उसको भारत के टुकड़े होने वाली बात तो ग्राह्य हो नहीं सकती है। फिर भी उसको अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का नाम देके कुछ लोग जो कि महत्वपूर्ण है पर उसका समर्थन कर रहे थे। पर मैं इस संदर्भ से हमारा जो विषय जिस लय में आगे बढ़ रहा है तो भारतीयता के स्वरूप के बारे में भी अलग अलग मनीषी अलग अलग रूप में बात करते हैं। हम जब सांस्कृतिक आध्यात्मिक भारत की बात कर रहे हैं तो जो राजनीतिक भारत है उसका एक अलग उसकी छवि है वो आ जाती है। और कई बार जो एक राष्ट्रीय अस्मिता में जो सांस्कृतिक प्रवाह की बात जैसे आप भी पहले कर रहे थे, वो जो हमारे संविधान में जो बाद में जोड़ा गया शब्द, लेकिन धर्म निरपेक्ष राष्ट्र, तो धर्म तो भारत की आत्मा है, कई लोगों को इस वाक्य में सही ध्वनित भारत दिखाई देता हो, क्योंकि जो संस्कृति और धर्म भारत के संदर्भ में अलग अलग देखे नहीं जा सकते हैं। ये वाला जो संदर्भ है, इसके साथ में जो अमृत महोत्सव की परिकल्पना है, मुझे लगता है कहीं ना कहीं वो भी जुड़ी हुई है, क्योंकि अमृत शब्द आपको अमृत मंथन की कथा की तरफ ले जाता है। और जब आप देखते हैं कि हिंदी भाषा के संस्कृत निष्ठ शब्द प्रयोग किए जाते हैं तो कुछ लोग उसको लेके अलग दिशा के साथ में उसका संबंध मान लेते हैं। मैं सहज ढंग से जो बात कह रहा हूँ, ये कहीं कहीं जाके <laughs> विवादास्पद सा स्वरूप ले लेती है, जो कि अमृत महोत्सव के मनाए जाने की जो भावना है उसको ठीक ठीक पकड़ने में बाधक हो सकता है। इसके बारे में आपका चिंतन।
अशोक जी, मैं दो तीन चीजें इस पर अलग अलग तरीके से टिप्पणी करना चाहूंगा। पहली बात तो ये कि जिस तरह का इस समय के मीडिया द्वारा जिस तरह की एक प्रचार प्रसार जिस स्वरूप में होता है, और उस मीडिया के प्रचार को देखने के बाद लगता है जैसे बहुत कुछ चीजें अशांत है, बहुत ज्यादा एक तरह से सृजन की बजाय विध्वंस ज्यादा हो रहा है। और विध्वंस चाहे संस्कृति का विध्वंस हो या किसी और तरीके से, आर्थिक दृष्टि से या सामाजिक दृष्टि से। लेकिन मैं आपको यह स्पष्ट करना चाहूंगा कि भारतीयता की आत्मा प्रत्येक भारतीय में विद्यमान है। आध्यात्मिक परिवेश, आध्यात्मिकता वो किसी न किसी स्वरूप में भारत की आत्मा है और यह आत्मा भारतीय लोगों में विद्यमान है। कुछ लोग विभिन्न कारणों से उन्होंने धर्म परिवर्तन हुए, कोई तलवार के बल पर हुआ, कोई लालच से के बल पर हुआ, और उसके बाद उनमें धार्मिक कट्टरता और जुनून लाने की प्रयास भी निरंतर रूप से हो रहा है, उसको उससे मैं मना इनकार नहीं कर सकता। लेकिन इन सब के बावजूद अगर समग्र रूप से आप देखेंगे तो आज भी भारत की आत्मा भारत में विद्यमान है। आज भी चाहे कई बार कई लोगों ने किसी और धर्म को अपना लिया हो, लेकिन उसके बावजूद भी किसी न किसी स्वरूप में उनमें भारतीयता का जो आत्मा है वो कहीं न कहीं से दृष्टिगोचर हो जाती है। कुछ लोग उस आत्मा को कुचलने की कुचेष्टा जरूर करते हैं, लेकिन वो अभी पूरी तरह से सफल नहीं है। और हाँ, ये बात सही है कि कई स्वरूप में मीडिया जिस स्वरूप में जो चीजें सामने आ रही है, और खासतौर पर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर जो बातें आती है और जो सोशल मीडिया पर भी जो चीजें ज्यादा हाईलाइट हो रही है, तो ये कमियां और जो इस तरह की चीजें जो विवादास्पद चीजें ज्यादा हाईलाइट हो रही हो, लेकिन अगर आप समग्र रूप से समाज में देखेंगे, सोसाइटी में देखेंगे, तो शायद उतने गहरे आंतरिक मतभेद नहीं है। अभी भी किसी न किसी स्वरूप में लोगों में भाईचारा है, भ्रातृत्व भाव है, एक दूसरे के प्रति समझ की और समन्वय का दृष्टिकोण है, बहुतायत में, बहुसंख्यकों में।
कुछ लोग भ्रमित हो सकते हैं, लेकिन वो लोग बहुत सीमित हैं। और मुझे विश्वास है शायद ये भी एक भारतीयता की और भारतीय संस्कृति की विशेषता है कि हम हर चीज को बहुत सकारात्मक दृष्टिकोण के साथ में लेते हैं और हमारा सकारात्मक दृष्टिकोण हमें कहता है कि जो कुछ हो रहा है, जो कुछ हुआ वो अच्छा हुआ, जो हो रहा है वो अच्छा है और जो भविष्य होगा वो और भी बेहतर होगा।
बेहतर होगा। ये जो बात है ये आशा की तरफ ले जाती है और आशा के बिना तो विकास संभव ही नहीं है। आशा जागृत रहे न केवल व्यक्ति रूप में बल्कि पूरे राष्ट्र की एकता के साथ आगे बढ़ने के संकल्प के साथ में आशा बनी रहे। उस दृष्टि से जब हम भारत के अमृत महोत्सव की बात कर रहे हैं, आज़ादी के अमृत महोत्सव की बात कर रहे हैं, तो समापन के साथ में क्या बात ऐसी है जो आप आम आदमी में देखना चाहेंगे? क्या सीख इस पूरी जो यात्रा 75 सप्ताह की विशेष रूप से भारत केंद्रित है, उसमें ऐसे ऐसे चिंतन कण हो या भावना के स्तर पर क्या बात आम आदमी के लिए है या हो आपकी दृष्टि में?
अशोक जी, महत्वपूर्ण बात यह है कि हम आजादी का 75वां वर्ष मना रहे हैं, आजादी की 75वीं वर्षगांठ मनाने जा रहे हैं। इन 75 वर्षों में भारत ने बहुत कुछ अर्जित किया है जिसकी सदियों से प्रतीक्षा थी। आज इन 75 वर्षों में प्रत्येक भारतीय नागरिक स्वतंत्र है। स्वतंत्रता के साथ में उसको उन्नति के पर्याप्त अवसर मिल रहे हैं। कुछ बाधाएं हो सकती हैं, लेकिन फिर भी किसी भी व्यक्ति के लिए किसी भी तरह की बाधाओं को दूर करने की सभी तरह की विशेषताएं इसमें विद्यमान है। और खासतौर पर एक बात मैं कहना चाहूंगा कि एक निराशाजनक दृष्टिकोण कुछ भी हो, लेकिन आशाजनक स्थितियां ज्यादा बेहतर है। आज भारतीय प्रत्येक क्षेत्र में श्रेष्ठ कर रहे हैं। पूरे विश्व में उन्होंने भारतीयों ने अपनी श्रेष्ठता का डंका बजाया है। चाहे आज आप america में बैठे हुए भारत की श्रेष्ठता को सुशोभित कर रहे हो, यूरोपियन राष्ट्रों में या और किसी राष्ट्र में, भारत एक शक्ति संपन्न राष्ट्र के रूप में अपनी पहचान रखता है। इन 75 वर्षों की यात्रा गौरवमयी रही है। हमें निराश होने की जरूरत नहीं है। हमारी इन 75 वर्षों में हम मजबूत राष्ट्र के रूप में आगे आए हैं। और मुझे विश्वास है जो बात आप कहना चाह रहे हैं, मैं खासतौर पर कहना चाहूंगा प्रत्येक भारतीय को कि हमें हमारी गौरवपूर्ण सांस्कृतिक विरासत पर गर्व करते हुए हमारे वर्तमान को और बेहतर बनाने का प्रयास करना चाहिए। अपने वर्तमान को जितना श्रेष्ठ हम कर सकते हैं उतना करें, तभी हम एक उज्जवल भविष्य की तरफ आगे बढ़ पाएंगे।
बहुत धन्यवाद है। बहुत ही सुंदर बातें आपने बताई, सूचना के साथ साथ चिंतन दोनों का इतना सुंदर संगम। और चार पंक्तियां आपके साथ जो कि आपकी उपस्थिति में, जो न्यूयॉर्क में एक भारत गौरव कार्यक्रम यहाँ यूनाइटेड नेशंस परिसर में आयोजित हुआ था, तब आपकी उपस्थिति में मैंने कही थी, और वो पंक्तियां हैं जो भारत के अमृत महोत्सव को समर्पित करते हुए, भारत भाव उजागर हो, शांति समन्वय घर घर हो और अमृत पथ बढ़ते जाएं, साथ सखा योगेश्वर हो। तो सबके लिए मंगल कामनाएं करना भी भारत की परंपरा का अंश रहा ही है। उसका स्मरण करते हुए पुनः आपका आभार है। जय हिंद, जय भारत। आप सब।
जय हिंद।